मुसलिम भाई हूँ तो सवाल कर सकते हैं सलाम अलेकुम जाकिर भाई मेरा नाम तुशार शहा है मैं जैन गुजराती हूँ सर मैं सिविल इंजिनियर हूँ कॉमर्स ग्रैजियट हूँ और एंबिये की डिग्री होल्ड करता हूँ और पूना में ऐसे प्रमोटर बिल्डर काम करता हूँ सर मुझे आपके बारे में हमारे एक मुसलिम फ्रेंट के तुरू मालूम पड़ा उन्होंने आपका एक सीड़ी मुझे दिया जो के वेज और नौन वेज के उपर आपका डिबेट था सर और वो आपने जहिन लोगों के साथ किया था और मैंने देखा और मुझे बहुत अच्छा लगा सर और मैं तब से आपका फैन हुआ तकरिबन पांच साल पहले उसके बाद मुझे आपसे जादा से जादा जानकारी कैसी मिले यह मैं खोज रहा था तो मुझे क्यू टीवी की बहर पता चला और मैं आपको क्यू टीवी पे देखना चालू कर दिया सर उसके बाद में तो हमारी लॉटरी ही लग गई पीस टीवी चालू हुआ सर पीस टीवी तो 24 गंटे चलना चालू हुआ और सर मैं यहां ब्रेक लेके बोलना चाहूंगा कि जितने भी जैन प्रिंसिपल्स है यह जो भी राइट सर रितियोल जैन लोग फॉलो करते है यह बच्पन से लेके आज तक मैं समझने में फेल रहा हुँ सर एक भी उनका प्रिंसिपल्स मुझे लॉजिकली एक्सेप्ट नहीं हो रहा है सर अन दो कॉंटररी इसलाम के जितने भी प्रिंसिपल मुझे मालूम पड़े जो के आपके त्रू मालूम पड़े 99.99% एक्सेप्ट हो रहे है ओ भी लॉजिकली सर तो यहाँ दूसरी बात ऐसी हो रही है कि पीस टीवी के बारे में थोड़ा आपकी पर्मिशन से बात करना चाहूंगा मेरी एक रेक्वेस्ट है आप से कैना एक टॉक सर सवाल थोड़ा मुक्तसर करें अज़े मुक्तसर ही है नहीं असल में क्या है बहुत सारे बाई खतार में खड़े हुए हैं बहने भी हैं सब को मौक्ण दीजिए जाकिर साब को सुनने का इसलिए प्लीज आप पहले अपने टॉपिक पर आजाएए आप क्या कहना चाहते हैं सर पता है मुझे मैं तीन दिन से नंबर लगा रहा हूँ आज नंबर लगा है सर तीनों दिन का पदला वस्लू कर रहे हैं जी नहीं सर मुझे कुछ पीस टीवी के बारे में बात करना है मुझे बात करने का मोका दिया जाए सर ऐसा हुआ है कि पीस टीवी से मुसल्मान लोग को तो बहुत फाइदा हुवता नजर आ रहा है लेकिन उससे कही जाएदा फाइदा इस्लाम के बगर जो मजब है उनको होता नजर आ रहा है सर इसका कारण मुझे जो ध्यान में आ रहा है यह है कि इस टीवी तू बगर इस्लामी मजब की जो किताब हैं उस पे रोशनी डाली जा रही है सर और उन लोगों को यह मालूमात मिल रही है कि उनके बुनवादी वसूल क्या है उनके प्रिंसिपल्स क्या है और आज जो नौन मुस्लिम लोग है उनमें एक हिम्मत आ रही है कि वो उनके सोक और धरम गुरू को सवाल पुछने की ताकत रख रहे कि जो कुछ हम सुन रहे है यह सही है क्या यह उसने की हिम्मत आ रही है सर और यह हिम्मत थोड़े दिन में बहुत बढ़ जाएंगी सर इसे रोकना आप मुस्किल है अब यहाँ पर प्राब्लेम यह आती है कि पूर्णा में एक एरिया में पीस टीवी पूरी तरह से बंद हो चुका है यह मेरी कंप्लेंट है सर हम जो एरिया में रहते हैं वहाँ पीस टीवी काफी महिनों से बंद है अभी चलाने वाले भाई जो है यह मुसल्मान है और उनके अंडर में जो एरिया हाता है वो पूरा ही मुसलिम एरिया है सर अब उन्हें प्राब्लिम क्या है समझ में नहीं आ रही है चैनल चलाने में आस्ता चैनल चला रहे है संस्कार चला रहे है फैशन टीवी 24 गंटो चला रहे है ट्रेंच 24 गंटो चला रहे है ट्रेंच 24 गंटो चला रहे है ट्रेंच 24 टीवी नहीं चल रहा है हमने उन्हें काफी रिक्वेस्ट की इमेल बेजे नोटिस बेजी फिर भी कोई उसमें बदला प्रॉब्लम क्या है क्योंकि कल एक भाई नहीं थोड़ी बात की लेकिन खुल के बात नहीं की आपने उन्हें कहा कि आप एक पाच छे हजार की डिस्ट लगा दो पीस टीवी चल जाएगा सर पाच छे हजार की डिस्ट लगाने वाले की ताकत पुना में पांसो लोग रहेंगे पाच हजार लोग रहेंगे लेकिन पुना में बहुत गरीब लोग है जो कि ये अफोर्ड नहीं कर पाएंगे और उनका हक है कि पीस टीवी देखें करके तो मेरी आप से एक रिक्वेस्ट है कि आप वो भाई साब का प्रॉब्लेम क्या है वो देखें और पीस टीवी चालू करने के लिए रिक्वेस्ट करें और अब मैं सीधे अपने सवाल पर आता हूँ सर जैसे मैं ने कहा जैसे मैंने कहा कि जैन लोगों का एक भी प्रिंसिपल लॉजिकली मेरे समझ के बहार है और इस्लाम के जितने प्रिंसिपल मैंने सुने है 99 प्रिंसिपल्स मुर्जे लॉजिकली एकसेप्टे सर जो एक प्रिंसिपल में थोड़ी गड़ड़ाट है वो मैं आप से पूछने लेना सर मुझे तो मेरा ये है कि we are every human being is born with free will and we are here to test for the life to come hereafter ये एक principle है सर मुझे accept है मुझे कोई का इसमें ये नहीं है दूसरा principle है सर तकदीर का जहां मुझे थोड़ी गड़बड हो रही है तकदीर का principle जो मैं समझ रहा हूँ और जो मैंने सुना है वो ये है कि जो अल्ला ने लिखा है करके आप कर रहे हो ये जुमला गलत है आप जो करने वाले हो वो अल्ला को मालूम है करके अल्ला ने लिखा है I hope I am right सर तो सर अगर जब free will का जो principle है तो ये तो इसके साथ टैली हो रहा है सर जबके मैं देख रहा हूँ free will आप जो करने जा रहे हो यानि कि मुझे free will तो है करने में ये principle टैली हो रहा है रुणोंने लिख के रखा है तो मुझे ये समझ में आरहा है कि हम अखरत तक क्या करने वाले है याने सब लोग जो जो है क्या करने वाले है यह अल्ला को पता है यह एंड रिजल्ट आड अल्ला को पता है अईसा मुझे लग रहा है बिलकुल सही I'm glad sir जो मैं समझ रहा था सही समझ रहा था अब यहां बात यह आ रही है कि सर अगर वर्ल्ड कप क्रिकेट का रिजल्ट मुझे अगर फाइनल रिजल्ट मालूम है तो पूरा वर्ल्ड कप मुझे देखने की ज़ुरत क्या है बहुत अच्छा सवाल लगता है कि आप बहुत पीछ टीवी देखते हैं माशाला आप भी देखता हूं सर आपने जिस तरीके से तकदीर को शॉट में कहा यह सर बहुत कम मुसल्मान यह कह पाएंगे मुसल्मान को भी यह प्रॉब्लम में तकदीर क्या है मैच करने का कि फ्री सर अगर यह तो एक पार्ट था क्वेस्टिन का दूसरा पार्ट यह है कि अल्ला को जब अगर मैं तो बनिया हूं सर मुझे मालूम पड़ा है कि इस्लाम एकसेप्ट करके मुझे स्वर्ग मिलेगा या नर्क मिलेगा कुछ नकुछ तो मिलना पक्का है अब यह सब खेल में अल्ला को क्या मिल रहा है यह में जानना चाहता हूसर बहुत अच्छा सवाल यह दूसरा सवाल है मेरा और त्र जूर सवाल का जवाब दूगा तीसरा मत पूछे सर शौर्ट यह शौर्ट यह नहinda तो लोग मुझे कहेंगे का मैं इपना इंसाफ ही करना हूँ, इसी से connected है, और इसी out of curiosity पूछ रहा हूँ, आप देना चाहे, दे सकते हैं, नहीं देना चाहे, नहीं दे सकते हैं, सर हमारा फैसला कैसा होना वाला है, यह तो मुझे पता चल गया, कि do's or don'ts कुरान में लिखे है फॉलो करो, आपका फैसला हो जाएगा, लेकिन जो जानवर, एनिमल्स जो है, एलिफाइंट्स, यह जो जो भी जानवर है, इनका फैसला, अल्ला कैसे करने वाले है, यह मुझे जानने की curiosity है, आप देना चाहे, दे सकते हैं, तिनों जवाब दोंगा, आपने बिलकुल सही क जानते हैं, तो हम ळोग क्यों रचारे डामा, डायरेक्ड कीने मुझे जन्नत जालता है, डायरेक्ड कीने दोसक में जालता है, बहुत अच्छा सवाल, सबसे पहले यह सवाल कि अगर अल्ला सुभानावत ताला, आपको बढेंगा अच्छा यह अद्मी अच्छे काम करने वाला है इसको जन्नत में डाला ये अदमी बुडे काम करने वाला है दोजक में डाला और डायरेक अगर दुनिया में आने के बिला जन्नत में डालेंगा दोजक में डालेंगा जन्नत में वाला तो एतराद ने करेंगा दोजक में डालेंगा आप मुझे दोजक में क्यों डाल देंगे, आपके फेवर में गवाई देंगे, आपके आँख, आपके हाथ, आपके हर जिसम के अंग अंग, आपके फेवर और खिलाव में गवाई देंगे, आपके आगे सब कुछ पष्ट रहेंगा, तो आप अल्ला से ये नहें कहेंगे, कि आप मुझे दोजक में क्यों डा इस लिए टेस्ट लेता है, अगर टाला जानता है, लिकिन आप उस पे एतराज ने का आखरत में इसलिए टेस्ट ले रहा है. नमबर दो अल्ला को फाइदा क्या है अल्ला को शैतान ने उसको चैलिंज किया था कि मैं तेरे बंदे को भड़का हूँगा चैप नमर 7 में लिखा गया है तो अल्ला कहता है का मेरे बंदे को तु भड़का सकीगा ही नहीं जो मेरे बंदे ने उसको बढ़काएंगा इबलीज कहता है मेरे punishment को डिले करो give me respite अल्ला डिले कर लेता है अल्ला क्यों कर रहा है क्यूंकि अल्ला ताला के लिए इनसान सबसे बहतरी मखलुक है best creation बाकी creation don't have free will इनसान को free will है तो ये सबसे बहतरी creation है उनको खुशी हो रही कि बाकी जो लोग है आपका तीसरा सवाल भी इसमें आता है जो फरिश्टे उनको choice ने जो अल्ला कहता है मानना ही पड़ता है जानवर को free will नहीं है जो अल्ला तरह कहेंगा जानवर करेंगा free will नहीं है answer number two answer number three ये test जानवरों के लिए नहीं है जानवर के लिए test ने सिर्फ इनसान के लिए और जिन के लिए जानवर अगर किसने भी कोई गलत किया एक जानवर ने दूसरे जानवर को खिलाफ कुछ सिंग मारी तो आखरत के दिन पे उसका बदला लिया जाएंगा और उनको खत्म किया जाएंगा इन्नों स्वार्ग और नर्क में नहीं जाएंगे इनसान सबसे बहतरी मखलुक है सबसे अच्छा creation है चिरिफ वो जन्नत दादोजक में जाएंगे और सवाल के पहले जो आपने पुछा था कि वो मुस्लिम आपरेटर पीच टीवी नहीं दिखा रहा है हम क्या करे आप बिल्कुल सही कह रहे है कि मुसल्मान से ज़्यादा गैर मुसल्मान को फाइदा हो रहा है इसले वो मुसल्मान टेलिविजन नहीं दिखा रहा है और मैं कहता हूँ ना कुछ लोग नाम के मुसल्मान रहते पैसे के रहते वो बाकी चैनल शायद उन्हें पैसा देते हम किसको पैसा देते ने हम ना पैसे ते किसी को खरीते ना किसी को इसलाम फैलाते ना चैनल को पैसा देते God TV, जो Christian चैनल है इंडिया में हर साल 28 क्रोर रुपीज है 28 क्रोर, सिर्फ Cable Operators को पैसा देती है, 28 क्रोर 28 क्रोर वो बजट भी ने, सिर्फ इंडिया में दिखाने के लिए हम Peace TV बोलता है, हमारा अमन का TV, हम आपको एक रुपया देंगे ने दिखाने का है दिखाओ, नहीं दिखाने का है मत दिखाओ तो ये लोग पैसे के पुझा रहे हैं, अब्दुल्ला ने अब्दुल्रुपया है ये मुसल्मान हो ही ने सकता जो भी है, मैं जानता नहीं को ने और आपको सजिजेशन, आप क्या किजए बॉयकोट करो उनको, बॉयकोट करो आप परचा निकालो, जो पीश TV नहीं दिखाता है, हम के बिल टीवि नहीं लेंगे मैं जानता हूँ के बहुए गहर मुसल्मान केबिल टीवि पे पीश टीवि दिखाते हैं, जो केबल टीवी ऑपरेटर मुझे पुना से कहा गया है, वो से गहर मुसल्मान दिखाते हैं, यह लोग सिरफ नाम के मुसल्मान हैं, इन लोग पीछ टीवी देखेंगे तो साजी लाइन पर आएंगे, खुद भी देखते हैं और दूसे लोगो देखने नहीं मैं क्या कहता हूं, अगर नहीं देखते, आप बिल्डिंग में, एक बिल्डिंग में डिश लगाओ, एक डिश का खर्ता पांच हजार है, वायर दो, वायर का 100 रुपी और, या 200 रुपी और, शेसो रुपी और, साभए पांच हजार में, देख सकते हैं, एक आदमी कितना ले छे हजार में 10-15 लोग देख सकते, 600 रुपया, 300 रुपया खर्चाएंगा, और मैं कहता हूँ, कई लोग ने खुद का केबल शुरू किये, ये मुसलमान नहीं दिखा रहा है, उसको छोड़ दो, और वो ये मुसलमान, आज मेरा मैनेजर कह रहा था, एक केबल आप्टेर म जानता ने, हमारा टीवी दिखाता ने, लेकिन लाइफ टेलिकाल दिखाना चाहता है, तो मेरे मैनेजर मंसूर भै ने कहा, अजीब बाते, आप हमारा केबल दिखाते ने, बोलते, पुलिस परमिशन देती ने, कि आज आपको पुलिस परमिशन मिली, चुप हो गया, फिर टीवी पे तीन चार बार दिखा जाता है, कुछ गज़त ने, कोई किसी के खिलाफ बात नहीं कर रहा है, लाइफ में तो कोई भी बात कर सकता है, फिर भी, मैं सिर्फ दूआ कर सकता हूँ, कि आप से दर्कास कर सकता हूँ, कि आप शुरू कीजे, आपके साथ और लोग साथ देंगे, और इन्शालला इसे लोग का केबल चैनली बंदो जाएंगा फिर, सर मैं कोशिश करूंगा सर, और मैं दूआ करता हूँ, कि आप जैसा कहा कि पांच साल से आप मेरी तक्रीर सुन रहें, और आपको लगा के, आप जो कहते हैं कि धर्मों में गलत बाते होती ह साथ पूसर की, और ये मेरा हमेशा कहना है, हर धर्म के टेकेदार से कहो, ये बास सबूद से पेश करो, चाहिए हिंदु धर्मों, जैन धर्मों, इसाय धर्मों, या इस्लामों, सबूद पेश करो, वुरान में लिखाए och हदीस में लिखाए ये और मैं दूャ करता हूँ कि اللہ تعالی आपको हिदाद दे आपको सही रास्ता दिखाए और अमन का मजब कबूल करने के लिदाद दे कोशिश करता हो था है क्यों सर खवातिन के हिस्से में अगर कोई